हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Study Meri Zid में। मैं विकास। जैसा कि यूपी पुलिस भर्ती परीक्षा के लिए आपकी हिंदी की टेस्ट सीरीज चल रही है, उसी क्रम में आपका ये अगला वीडियो है जिसमें हम हिंदी के टॉप 38 प्रश्न करेंगे जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आपका पहला प्रश्न है कि सूरदास के गुरु कौन थे? Option A Ramanand, option B Ramadas, option C Vallabhacharya या ऑप्शन आपका जो डी है यानी चार विट्ठलनाथ। तो यहां पे आपका जो ऑप्शन सी है यानी तीसरा कि वल्लभाचार्य, वो आपका सही हो जाए। यानी सूरदास के गुरु कौन थे? तो सूरदास के जो गुरु थे वो थे वल्लभाचार्य। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर आपका दूसरा है कि छंद पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए गति, ऑप्शन बी यति, ऑप्शन सी तुक या ऑप्शन डी गढ़। तो यहां पे आपका ऑप्शन जो बी है वो आपका सही हो जाएगा। यानी छंद पढ़ते समय आने वाले जो विराम होता है उसे हम क्या कहते हैं? यति कहते हैं। आपका ये अल्प विराम भी हो सकता है, पूर्ण विराम भी हो सकता है और ये विराम भी हो सकता है। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका कि जहां वाक्य की गति अंतिम रूप ले ले, विचार के तार टूट जाएं, वहां किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए योजक, ऑप्शन बी अल्पविराम, ऑप्शन सी उद्धरण चिन्ह या ऑप्शन डी पूर्ण विराम। तो यहां पे आपका आंसर जो है वो आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, यानी पूर्ण विराम सही हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर चार है अमर्ष क्या है? ऑप्शन ए एक काव्य दोष, ऑप्शन बी एक संचारी भाव, ऑप्शन सी एक काव्य गुण या ऑप्शन डी एक अलंकार। तो अमर्ष क्या है? तो अमर्ष एक संचारी भाव है। ऑप्शन जो बी है वो आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर पांच है कि कबीर दास की भाषा कौन सी थी? Option A Braj, option B खड़ी बोली, option C Kannauji, option D Sadukkadi. तो कबीर दास की जो भाषा थी वो कौन सी थी? वो थी आपकी सदुक्कड़ी, यानी ऑप्शन जो डी है वो आपका सही हो जाएगा। प्रश्न अगला है कि छह से सात तक निम्नलिखित मुहावरों के उचित विकल्प चुनिए। मुहावरे दिए गए, इनके अर्थ बताने हैं। प्रश्न छह है कि द्रौपदी का चीर का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन ए नारी का अपमान करना, ऑप्शन बी शर्मनाक कार्य, ऑप्शन सी कभी समाप्त ना होना या ऑप्शन डी सुंदर स्त्री। तो यहां पे आपका ऑप्शन जो सी है यानी कभी समाप्त न होना वो आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर अगला देखेंगे आपका प्रश्न सात है कि कूप मंडूक होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन ए कुएं में गिरना, ऑप्शन बी मूर्ख होना, ऑप्शन सी मात देना या ऑप्शन डी सीमित ज्ञान या सीमित अनुभव होना। तो कूप मंडूक का अर्थ होता है सीमित ज्ञान होना, यानी ऑप्शन डी जो है सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आठ है कि इस प्रश्न में वाक्य के पहले और अंतिम भाग को क्रमशः एक और छह की संख्या दी गई है। बीच में आने वाले अंश चार भागों में बांटकर या रा ला वा संख्या दी गई है। यह चारों उचित क्रम में नहीं है। इन चारों को उचित क्रम में लगाइए ताकि एक शुद्ध वाक्य निर्माण हो सके। यानी जो फर्स्ट एंड लास्ट है, पहला और छठा, वो आप अपनी ही जगह रहेगा और या रा ला वा इनका हमें चिन्ह बदल देना है और एक शुद्ध वाक्य बनेगा, वो क्या होगा। ठीक है, ऑप्शन आपके दिए गए हैं ए बी सी डी। ठीक है, तो प्रश्न नंबर आठ का जो आंसर है आपका वो हो जाएगा आपका ऑप्शन जो ए है वो सही हो जाएगा, यानी या ला रा वा, यानी सामाजिक जीवन में क्रोध की जरूरत बराबर पड़ती है। यदि क्रोध ना हो तो मनुष्य दूसरों के द्वारा पहुंचाए जाने वाले बहुत से कष्टों के कष्टों की चिर निवृत्ति का उपाय ही ना कर सके। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर आपका नौ है कि नीचे दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? पूरब और उत्तर के बीच की दिशा। ऑप्शन ए आग्नेय, ऑप्शन बी ईशान, ऑप्शन सी वायव्य, ऑप्शन डी नैऋत्य। तो प्रश्न नौ का जो आंसर है वो आपका ऑप्शन जो बी है यानी ईशान, वो आपका सही हो जाएगा। यानी पूरब और उत्तर के बीच की दिशा क्या कहते हैं? ईशान कहते हैं। प्रश्न दस है कि वलय शब्द का अर्थ क्या होता है? ऑप्शन ए वृक्ष की छाल, ऑप्शन बी गोलाकार घेरा, ऑप्शन सी मृग छाल या ऑप्शन डी आवरण। तो प्रश्न दस का जो आंसर है वो आपका ऑप्शन जो बी है यानी गोलाकार घेरा, वो सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर ग्यारह है कि नीचे दिए गए शब्दों में से अव्ययी भाव समास का चयन करिए। ऑप्शन ए पाप पुण्य, ऑप्शन बी आजीवन, ऑप्शन सी घुड़सवार या ऑप्शन डी पीतांबर। तो यहां पे आपका ऑप्शन जो ए है, सॉरी बी, वो आपका सही हो जाएगा। यानी आजीवन शब्द में कौन सा समास है? अव्ययी भाव समास है। अव्ययी भाव समास की पहचान क्या होती है? पहला पद कैसा हो? प्रधान हो। पहला पद कैसा हो? उपसर्ग हो, तो वहां पर समास कौन सा होता है? अव्ययी भाव। पाप पुण्य में कौन सा होगा? पाप और पुण्य, तो यहां पे आपका हो जाएगा द्वंद्व समास। घुड़सवार में, घुड़सवार पे हो जाएगा आपका तत्पुरुष समास और पीतांबर में हो जाएगा बहुव्रीहि समास।
चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर बारह है कि ठीक समय पर आ जाना में कौन सा कारक है? ऑप्शन ए कर्म कारक, ऑप्शन बी करण कारक, ऑप्शन सी संप्रदान कारक या ऑप्शन डी अधिकरण कारक। तो प्रश्न बारह का ऑप्शन जो डी है वो आपका सही हो जाएगा, यानी ठीक समय पर आ जाना वहां पर हो जाएगा अधिकरण। अधिकरण का मतलब होता है मैं पे, पर, तो यहां पे पर आ रहा है तो वहां पर कौन सा कारक हो जाएगा? अधिकरण कारक। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे और प्रश्न आपका अगला देखेंगे। प्रश्न आपका तेरह है कि मंदिर और मंदिरा का अर्थ क्या होगा? मंदिर का क्या होगा और मंदिरा का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन ए पूजा घर पुजारी, ऑप्शन बी घर सवारी, ऑप्शन सी गुफा बड़ी गुफा या ऑप्शन डी देवालय अश्वशाला। तो प्रश्न तेरह का जो ऑप्शन डी है वो आपका सही हो जाएगा, यानी मंदिर का अर्थ होता है देवालय और मंदिरा का अर्थ होता है अश्वशाला। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर चौदह है कि निम्नलिखित मिश्र वाक्य को पहचानिए। ऑप्शन ए मेरे आते ही वर्षा होने लगी, ऑप्शन बी उसके जाने के बाद वर्षा होने लगी, ऑप्शन सी वह घर से निकला और वर्षा होने लगी, या ऑप्शन डी ज्यों ही वह घर से निकला वर्षा होने लगी। तो प्रश्न चौदह का आंसर जो बी ऑप्शन है वो आपका सही हो जाए, उसके जाने के बाद वर्षा होने लगी, जो वाक्य है कैसा है? मिश्र वाक्य है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर आपका पंद्रह है कि आपका काव्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। काव्यांश को पढ़ना है कि आज वर्षों बाद उठी है इच्छा, हम कुछ कर दिखाएं, एक अनोखा जश्न मनाएं, अपना कोरा अस्तित्व जमाएं, आज वर्षों बाद सूखे पत्तों पर वसंत ऋतु आई है, विचार रूपी कलियों पर बाहर खिल आई है, गहनता की फसल लहलाई है, शायद इसी कारण आज वर्षों बाद उठी है इच्छा कि हम कुछ कर दिखाएं, अपना कोरा अस्तित्व जमाएं। तो ये काव्यांश था। अब इसके प्रश्न दिए गए, उन प्रश्नों के हमें उत्तर छांटने हैं। प्रश्न पंद्रह, कवि के मन में इच्छा उत्पन्न हुई है। ऑप्शन ए कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने की, ऑप्शन बी मन से बातें करने की, ऑप्शन सी खुशियां मनाने की, ऑप्शन डी अपनी पहचान बनाने की। तो प्रश्न पंद्रह का ऑप्शन ए जो है वो आपका सही हो जाएगा, यानी कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने की। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर सोलह है कि सूखे पत्ते प्रतीक हैं। ऑप्शन ए पतझड़ के, ऑप्शन बी अकाल के, ऑप्शन सी मन के सूनेपन के, ऑप्शन डी शुष्कता के। तो प्रश्न सोलह का जो आंसर है वो ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, यानी सूखे पत्ते किसका प्रतीक है? मन के सूनेपन के।
आगे बढ़ेंगे और प्रश्न आपका अगला देखेंगे। प्रश्न नंबर सत्रह है कि किन कलियों पर बाहर का बाहर का आगमन हुआ है। ऑप्शन ए भाव रूपी कलियों का, ऑप्शन सी सॉरी बी विचार रूपी कलियों का, या ऑप्शन सी छोटी नई कलियों का, ऑप्शन डी शुष्क कलियों का। तो प्रश्न सत्रह का जो आंसर है ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा, यानी विचार की कलियों का। प्रश्न अठारह है कि गहनता की फसल से कवि का क्या आशय है। ऑप्शन ए विचारों में परिपक्वता, ऑप्शन बी अपना अस्तित्व, ऑप्शन सी लहलहाती फसलें, या ऑप्शन डी विचारों की गंभीरता। तो प्रश्न अठारह का ऑप्शन जो ए है यानी विचारों में परिपक्वता वो सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर उन्नीस है कि रिक्त स्थान हेतु दिए गए विकल्पों में से उचित विकल्प चुनिए। रामू की खाली जगह केवल इसीलिए हुई क्योंकि राजीव उसकी खाली जगह अधिक बुद्धिमान है। ऑप्शन ए अपेक्षा अपेक्षा, ऑप्शन बी अपेक्षा उपेक्षा, और ऑप्शन सी उपेक्षा अपेक्षा, या ऑप्शन डी उपेक्षा उपेक्षा। तो यहां पे आपका ऑप्शन जो सी है वो आपका सही हो जाएगा, यानी रामू की उपेक्षा केवल इसलिए हुई क्योंकि राजीव उसकी अपेक्षा अधिक बुद्धिमान है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर बीस है कि निम्न पंक्ति में सही अलंकार चयन करिए। पानी बिच मीन प्यासी मोहि सुन सुन आबे हासी। ऑप्शन ए विभावना अलंकार, ऑप्शन सी अतिशयोक्ति अलंकार, या ऑप्शन सी विशेषोक्ति अलंकार, या ऑप्शन डी उपमा अलंकार। तो प्रश्न 20 का जो आंसर है वो आपका ऑप्शन जो सी है यानी विशेषोक्ति अलंकार वो सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 21 है कि निम्नलिखित विकल्पों में से किस विकल्प में सभी शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। Option A Ram Ramcharitmanas Ganga, option B Krishna Kamayani मिठास, ऑप्शन सी लखनऊ आम बुढ़ापा, या ऑप्शन डी मात ममता वकील पुस्तक। तो 21 का जो आंसर है ऑप्शन जो ए है वो सही हो जाएगा, यानी राम, रामचरितमानस और गंगा ये कैसी संज्ञाएं हैं, तो ये है व्यक्तिवाचक संज्ञा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 22 है कि निम्नलिखित में से क्या गंगा का पर्यायवाची नहीं है। Option A Mandakini, option B Bhagirathi, option C Kalindi, option D Sur Sarita. तो प्रश्न 22 का ऑप्शन जो सी है यानी कालिंदी वो आपका गंगा का पर्यायवाची नहीं है, वो किसका है, यमुना का पर्यायवाची है। प्रश्न नंबर 23 है कि शुद्ध वर्तनी का चयन करिए। अवनति, श्रृंगार, मुश्किल, मातृभूमि। तो प्रश्न 23 का जो आंसर है वो ऑप्शन जो बी है यानी श्रृंगार, वो शुद्ध इसी तरीके से लिखा जाता है। प्रश्न 24 है समूहार्थक शब्द चिन्हित कीजिए। पुरुष, ऑप्शन ए, ऑप्शन बी स्त्री, ऑप्शन सी मनुष्य, ऑप्शन डी भीड़। तो भीड़ कैसा होता है, भीड़, भीड़ जो शब्द है वो समूहवाचक संज्ञा है, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रश्न आपका अगला है प्रश्न नंबर 25 कि आंशिक शब्द में प्रत्यय है। ऑप्शन ए आ, ऑप्शन बी का, ऑप्शन सी एक या ऑप्शन डी सिख। तो आंशिक में आपका जो प्रत्यय है वो कौन सा है? एक प्रत्यय, ऑप्शन जो सी है वो आपका सही हो जाएगा। अगला है कि नीचे दिए गए वाक्यांशों में त्रुटिपूर्ण खंड को चिन्हित कीजिए, यदि कोई त्रुटि नहीं है तो ऑप्शन डी गलत होगा, सही हो जाएगा, सॉरी। तो पुलिस द्वारा पुलिस द्वारा चोरी का माल बरामद हो गया, इनमें कोई त्रुटि नहीं है। तो प्रश्न 26 का यहां पे आपका पुलिस द्वारा चोरी का माल बरामद हो गया, तो यहां पे आपकी अशुद्धि है। प्रश्न नंबर 27 है कि वधूर्मी का संधि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन ए वधुधन उर्मी, ऑप्शन बी वधुधन ऊर्मी, ऑप्शन सी वधुधन उर्मी, ऑप्शन डी वधुधन ऊर्मी। तो 27 का जो ऑप्शन जो बी है वो आपका सही हो जाएगा, यानी वधुधन ऊर्मी। प्रश्न नंबर 28 है कि भिन्नार्थक शब्द का चयन करिए, यानी भिन्नार्थक का मतलब तीन का तो अर्थ एक समान होगा और एक बिल्कुल अलग है, उसका चयन करना है। ऑप्शन ए पावक, ऑप्शन बी अनिल, ऑप्शन सी अनल या ऑप्शन डी कृषाणु। तो प्रश्न 28 का जो आंसर है वो आपका ऑप्शन जो बी है वो आपका सही यानी अलग हो जाएगा, क्योंकि अनिल जो होता है वो हवा का पर्यायवाची है, पावक, अनल, कृषाणु ये आग के पर्यायवाची है। प्रश्न 29 है कि हर्ष का विलोम क्या होगा? ऑप्शन ए खुशी, ऑप्शन बी विषाद, ऑप्शन सी उल्लास या ऑप्शन डी आनंद। तो हर्ष का जो विलोम होता है होता है विषाद, ऑप्शन जो बी है सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 30 है और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है आपका कि गंदला, मैला, मलिन किस शब्द के पर्यायवाची हैं? ऑप्शन ए प्रलय, ऑप्शन बी धवल, ऑप्शन सी पंकिल या ऑप्शन डी पामर। तो प्रश्न 30 का जो आंसर है वो आपका ऑप्शन सी सही हो जाए, पंकिल जो है गंदला, मैला और मलिन का पर्यायवाची है। तो ये थे 30 आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से कराए हैं। मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो में नए प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।